Hello students and welcome to Roshi's Education Point. आज हम बात करेंगे मोहक हिंदी व्याकरण, कक्षा तीन, पाठ तेरह। पाठ का नाम है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। इंग्लिश में बोला जाता है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। भाषा को सरल एवं प्रभावशाली बनाने के लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है। हम भाषा को सरल बनाना चाहते हैं, आसान बनाना चाहते हैं और आसान बनाने के साथ साथ ही प्रभावशील भी बनाना चाहते हैं। इसीलिए हमने अनेक शब्दों के लिए एक शब्द बना दिया है, जिन्हें हम प्रयोग में लेते हैं। कम शब्दों में बात करना भी एक कला होती है। इससे बात आसानी से समझ में आ जाती है। अनेक शब्दों के लिए एक शब्द भाषा को संक्षिप्त करने में बहुत सहायता प्रदान करता है। हमें कम शब्दों में बोलना भी आना चाहिए। अगर हम अनेक शब्दों का प्रयोग करेंगे तो हो सकता है कि जो सामने वाला इंसान हमारी बात सुन रहा है, वो इतने अच्छे से हमारी बात नहीं सुने क्योंकि हम अनेक शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसी की बजाय अगर हम संक्षिप्त में बात करें, बहुत ही कम शब्द का इस्तेमाल करें तो हर इंसान हमारी बात को गौर से सुनेगा भी और हमारी बात पर ध्यान भी देगा। परिभाषा देख लेते हैं। जो शब्द अनेक शब्दों के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहा जाता है। ऐसे शब्द जिनको अनेक शब्दों की जगह पर इस्तेमाल करें, उनको बोलते हैं हम लोग अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। जैसे कि रवि खेती करता है। रवि कौन हुआ? जो खेती करता है वो हुआ एक किसान। रवि किसान है। शेर मांस खाता है, या फिर मैं बोलूँ शेर मांसाहारी है। हरीश गाना गाता है, हरीश गायक है। तो ये किसान, ये सारे ही शब्द हमारे लिए अनेक शब्दों के लिए एक शब्द इस्तेमाल किए गए हैं। उपरोक्त चित्र में खेती करता है, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द हमने बता दिया, किसान का प्रयोग किया गया है। मांस खाता है के स्थान पर एक शब्द है मांसाहारी। गाना गाता है के स्थान पर एक शब्द है गायक का प्रयोग किया गया है। हमने अनेक शब्दों को छोटा करने के लिए उसकी जगह पर एक एक शब्द लिख दिया है। ऐसे ही कुछ अनेक शब्दों के लिए एक शब्द यहाँ पर दिए गए हैं। तो यहाँ दिया गया है जो पढ़ाता है, जो पढ़ाता है उसे बोला जाता है अध्यापक। दया करने वाला, दया करने वाला होता है दयालु। जो मांस खाता है, मांस खाने वाले को बोलते हैं मांसाहारी। जो फल तथा सब्जी खाता है, ऐसे व्यक्ति को बोला जाता है शाकाहारी।
ऐसे ही जिसका संबंध धर्म से हो, उसे बोला जाता है धार्मिक। एक दिन में होने वाला, एक दिन में जो कार्य हो जाए, वो होता है दैनिक। सप्ताह में एक बार होने वाला, जो एक सप्ताह में एक ही बार होता है, इसको बोला जाता है साप्ताहिक। मास में एक बार होने वाला, एक महीने में एक बार अगर कोई काम हो तो उसे बोला जाता है मासिक। वर्ष में एक बार होने वाला, एक साल में अगर कोई काम एक बार हो तो उसे बोला जाता है वार्षिक। जो किसी से न डरे, ऐसा इंसान जो किसी से भी नहीं डरता है, उसे बोला जाता है निडर। आगे, जो डरता हो, जो डरता हो उसे बोलते हैं कायर। जो कभी न मरे, जो कभी भी नहीं मर रहा है उसे बोला जाता है अमर। जो आलस करता हो, आलस करने वाला होता है आलसी। जहाँ पढ़ने जाते हैं, हम पढ़ने जाते हैं विद्यालय में। जो परिश्रम करता है, जो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है, उसे बोला जाता है परिश्रमी। जिसके माँ बाप ना हो, अब जिसके माँ बाप नहीं होते उसे बोला जाता है अनाथ। जहाँ इलाज किए जाते हैं, अगर आप बीमार हो जाते हैं तो आपका इलाज करवाने के लिए आपको अस्पताल ले जाया जाता है। जिसमें बहुत खतरा हो, जो बहुत खतरा वाला जगह है उसे बोला जाता है खतरनाक। जो अपने देश का हो, अपने देश की चीज़ को बोलते हैं स्वदेशी। जिसमें कम बल हो, जिसमें ताकत कम है वो है निर्बल। जो चित्र बनाता है, चित्र बनाने वाला होता है चित्रकार। जो सेना में काम करता हो, सैनिक। जो बोल न सकता हो, जिसको बोलना नहीं आता है या बोल नहीं सकता है, मूक। दूसरे देश की वस्तु, विदेशी। जो ईश्वर में विश्वास रखता हो, जो भगवान को मानता है, आस्तिक। जो ईश्वर में विश्वास न रखता हो, जो भगवान को नहीं मानता है, नास्तिक। साथ में पढ़ने वाला, जो हमारे साथ पढ़े, सहपाठी। जो कभी न मरे, कभी न मरने वाले को बोला जाता है अमर। जो कभी बूढ़ा न हो, जो कभी बूढ़ा नहीं होता है उसे बोला जाता है अजर।
जिसका कोई अर्थ ना हो, जिसका कोई अर्थ समझ ना आए, सॉरी, जिसका कोई अर्थ हो, जिसका कोई अर्थ हो, जिसका मतलब समझ में आ रहा है, सार्थक। जिसका कोई अर्थ ना हो, जिसका कोई मतलब समझ ना आए, निरर्थक। जो पढ़ा लिखा न हो, जिसको पढ़ा लिखा नहीं आता है, अनपढ़। जो परीक्षा में उत्तीर्ण हो, जो परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाता है उसे उत्तीर्ण बोला जाता है। जो परीक्षा में उत्तीर्ण न हो, जो उत्तीर्ण ना हो पाए उसे बोला जाता है अनुत्तीर्ण। तो ये थे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। इसी के साथ हमारा पाठ यहीं पे ख़त्म होता है। कुछ भी समझ अगर नहीं आया हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।